जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ हरितालिका तीज व्रत के बारे में या तीजा व्रत के बारे में। जैसे कि आप सबको पता है, हरतालिका तीज आने वाली छः तारीख को, छः सितंबर को, दिन शुक्रवार को पूरी विधिवत रूप से हरतालिका तीज व्रत का पर्व जो है वो मनाया जाएगा, जो व्रत है वो किया जाएगा। बहुत वीडियो जो है वो मैंने डाल दिए हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारी बहनों के प्रश्न आ रहे हैं कि दीदी मेरा तीसरा दिन है, मेरा चौथा दिन है, पीरियड्स जो है वो आ गया है, तो ऐसे में पूजा जो है वो हमें कैसे करनी चाहिए, क्या करना चाहिए। वैसे मैंने वीडियो जो है वो डाल रखे हैं, आप लोग नहीं देख रहे हैं, फिर से कमेंट कर रहे हैं, तो मैं फिर से एक बार जो वीडियो है वो फिर से बना दे रही हूँ, क्योंकि मैं भी बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ। हरितालिका तीज व्रत में बहुत सारा सामान जो है वो जुटाना पड़ता है, बार बार बाज़ार जाना पड़ता है, तो मैं भी बहुत ज़्यादा व्यस्त हूँ। लेकिन जो बहनें हैं वो पूरे बहुत ही आशा के साथ प्रश्न पूछती हैं, कमेंट करती हैं, तो मुझे लगता है सारा काम छोड़ के बहनों के प्रश्नों का जवाब जो है वो ज़रूर देना चाहिए। तो देखिए, पीरियड्स में पूजा के लिए मैंने वीडियो डाले हैं, फिर से बता दे रही हूँ कि जब आपका पीरियड्स या मासिक धर्म आ जाता है तो आपको बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है। ये एकदम से नेचुरल है, प्राकृतिक है, और आप अगर इसको बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे तो हो सकता है वो दो दिन बाद आने वाला हो, लेकिन दो दिन पहले ही आ जाए। तो आपको ये चीज़ें जो है वो मन में बहुत ज़्यादा आप जो है वो लेके ना चलें कि पीरियड्स आ जाएगा तो क्या होगा, कैसे होगा। तो देखिए, जो पीरियड्स है, जो मासिक धर्म है, वो एकदम से नेचुरल है, प्राकृतिक है, उसको आना ही आना है। आप बहुत ज़्यादा परेशान ना हो। अगर आपको पीरियड्स या मासिक धर्म जो है वो आ गया है तो आपको अपने घर में जो भी आपके बड़े बुजुर्ग हैं उनसे पूजा अर्चना करवा लेनी चाहिए। अगर आप एकल परिवार में रहती हैं, घर में कोई नहीं रहता है, तो आप अपने पति से श्रृंगार की चीज़ें और मिठाई जो है वो चढ़वा के पैर जो है वो छुआ सकती हैं। अगर आपके परि जो अगर आपके पति जो हैं वो भी परदेश में रहते हैं, आप अकेली रहती हैं, बच्चे बहुत छोटे हैं, तो आपको परेशान नहीं होना है। पूजा पाठ आप ना करें, बिल्कुल ना करें। आप व्रत जो है वो रखें, मानस पूजा करें, और जो कथा वगैरह है वो अभी देखिए सोशल मीडिया के ज़माने में आप कथा जो है वो सुन सकती हैं, तो कथा सुन लें और मानस पूजा कर लें। भगवान से दूर से ही प्रणाम करें कि प्रभु ऐसी अवस्था है, घर में कोई नहीं है, व्रत पूजा जो है वो हम मान लीजिए व्रत तो कर सकते हैं लेकिन पूजा नहीं कर सकते हैं, तो आप जो गलती है वो उसे माफ़ करें और अगली बार जब मेरी अवस्था ऐसी होगी कि मैं पूरी विधिवत रूप से पूजा अर्चना कर पाऊँगी तो ज़रूर करूँगी। इस बार ऐसी अवस्था नहीं है तो मैं नहीं कर रही हूँ। भगवान सब समझते हैं। भाव अगर आपका अच्छा है तो जो आपकी पूजा है वो आप उन तक पहुँच जाएगी और उसका पूरा फल जो है वो आपको मिलेगा। तो आपको परेशान जो है वो नहीं होना है। अब पूजा जो है वो पाँच दिन में या सात दिन में करनी चाहिए। जैसे कि देवी की पूजा जो है वो पाँचवें दिन और जो देव की पूजा है वो सातवें दिन करनी चाहिए, विधान ये है। लेकिन जो भी हमारे धार्मिक ग्रंथ हैं, पुस्तकें हैं, जो भी हैं, उसमें ये वर्णन किया गया है कि जो भी नारी हैं, जो स्त्री हैं, वो तीन दिन के लिए अशुद्धि की अवस्था में रहती हैं, सिर्फ और सिर्फ तीन दिन का वर्णन मिलता है। तो तीन दिन के वर्णन की वजह से बहुत सारी बहनें पूछती हैं कि दीदी हम चौथे दिन पूजा कर लें या हम पाँचवें दिन पूजा कर लें, या मेरा जो है वो तीसरा दिन है, मैं पूरी तरीके से साफ़ सुथरा हो जाती हूँ तो क्या पूजा कर लूँ या नहीं। तो देखिए, पूजा तभी की जाती है जब आप पूरी तरीके से शुद्ध साफ हो गई हों, जो बाल हैं वो आपके कम से कम दो बार अच्छे से धुल गए हों, सूख गए हों, तब आपको पूजा जो है वो करना चाहिए। अब आपका तीसरा दिन है, चौथा दिन है, मैं कभी नहीं बोलूँगी, आपको अनुमति नहीं दूँगी कि आप पूजा करें। हाँ, अगर आपको लग रहा है कि आप साफ स्वच्छ हैं, आपके दो बार बाल धो चुके हैं और आप पूरी तरीके से शुद्ध हैं, तो फिर वो आप समझ लीजिए, क्योंकि मैं तीसरे दिन और चौथे दिन पूजा के लिए नहीं बोल सकती हूँ। हाँ, पाँचवें दिन अगर आपका पाँचवां दिन है तो आप पूरी तरीके से शुद्ध साफ हैं, आपके दो बार बाल धुल चुके हैं, तो आप बिल्कुल पूजा जो है वो कर सकती हैं। बहुत सारी बहनों के प्रश्न आ रहे हैं कि दीदी जैसे मेरा पाँचवा दिन पहुँच रहा है और बाल जो है वो तीजा वाले दिन ही धोने हैं, तो क्या हम धो सकते हैं? तो आप सर से पानी डाल के पूरी तरीके से स्नान कर सकती हैं, इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी जो है वो नहीं है, क्योंकि पूर्ण शुद्धि तभी मानी जाती है जब हम बालों को धोते हैं। तो आप हरतालिका तीज वाले दिन, शुक्रवार का दिन पड़ रहा है, आप सावर से स्नान करें, चाहे आप नदी सरोवर में स्नान करें, चाहे आप घर पे स्नान करें, सर से पानी डाल के स्नान करके आप पूजा पाठ और जो व्रत है वो पूर्ण कर सकती हैं। इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी जो है वो नहीं है। तो उम्मीद करती हूँ इन प्रश्नों का जवाब आपको भली भांति मिल गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट ज़रूर करें इस चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके। आप सभी माताओं बहनों को हरितालिका तीज व्रत की ढेर सारी शुभकामनाएं। जय माता दी दोस्तों।